आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ जो अपकमिंग अफोर्डेबल है सेक्टर 79 के अंदर, इसकी लोकेशन मतलब कहाँ से कनेक्टिविटी किस तरीके से आनी है वो आप लोग को दिखाने वाला हूँ। आसपास के प्रॉपर्टीज़ आई थिंक आप लोग को ऑलरेडी पता ही है, आपने प्रीवियस वीडियो अगर देखा है, नहीं देखा है तो इस वीडियो के लास्ट में भी मैं आप वो वीडियो ऐड इन कर दूंगा कि आप लोग को थोड़ी सी कंफर्मेशन मिल जाएगी आसपास की क्या क्या चीज़ें हैं। तो पहले मैं इस लोकेशन पे कैसे आना है ये मैं आपको लोग को राजीव चौक से दिखाता हूँ। अभी जो मैं आपको दिखाऊंगा वो दिखाऊंगा एक ऐसा रास्ता जो अभी बना नहीं है, जो मेन इसकी कनेक्टिविटी आने वाले टाइम में होने वाली है, जहाँ पे अमेरिकन एक्सप्रेस एसपीआर रोड से जो कनेक्टिविटी होने वाली है, मेन जो होने वाली है वो रास्ता मैं आपको दिखाऊंगा अभी इस वीडियो में। फिर सेकेंडरी जहाँ से आप अभी आ सकते हो वो मैं आपको नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। तो अभी हम यहाँ साइट विजिट स्टार्ट करते हैं राजीव चौक से।
तो हम आज साइट विजिट स्टार्ट करने वाले हैं राजीव चौक से। अभी मैं दिल्ली की साइड से आया हूँ। ये जो लेफ्ट में आपको साइन बोर्ड दिख रहा है ये सोहना रोड पे चला जाएगा जिस पे अभी हमें चलना है। सामने राजीव चौक आ जाता है जयपुर की साइड, और राइट साइड पे अपना ओल्ड गुड़गांव आ जाता है। तो ये आई थिंक मोस्ट प्रोबेबली हर दिल्ली दिल्ली से जो आता है, ये लोकल जो भी है उसको राजीव चौक पता होगा। तो हमें राजीव चौक से जाना है बादशाहपुर की साइड, मतलब सोहना रोड लेते हैं अभी हम। तो यहाँ जो ये साइन दिख रहा है यहाँ से हम लेफ़्ट लेंगे और फिर वाटिका चौक से जाके हमें राइट लेना है। तो अभी हम यहाँ से लेफ़्ट लेते हैं। अभी ये आपको दिख रही है जो भी फुटेज, ये स्पीड में दिखेगी, वॉइस आपको नॉर्मल मिलेगा बट ये आपको स्पीड में दिखेगी। सुबह का टाइम था इसलिए ट्रैफिक बहुत ज़्यादा थी। अभी आपको आगे दिखेगा ट्रैफिक कितनी थी, पूरा पैक था। इसमें कुछ कुछ फ्लाईओवर्स रेडी भी कर दिए और मोस्ट प्रोबेबली सोहना रोड का जो कंप्लीट एक फ्लाईओवर है ये दो या तीन महीने के अंदर इसको बना के रेडी कर देंगे। सॉरी दो तीन महीने कह रहा हूँ, अगस्त तक, अगस्त तक इसकी प्लानिंग है कि ये इसको बना के रेडी कर देंगे। तो अभी जहाँ जिस साइट पे हम जा रहे हैं उसकी जो मेन कनेक्टिविटी होने वाली है वो आप लोग देखोगे। आई डोंट थिंक कि यूट्यूब पे अभी तक किसी ने भी ये वाली, मतलब जिस तरीके से मैंने बनाई है जिस रास्ते से, उस रास्ते से यूट्यूब पे एक सिंगल वीडियो भी आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि वो एक अनएक्सप्लोर्ड रास्ता है जिस पे कोई गाड़ी अभी तक गई नहीं है, और गई भी होगी तो वो दूसरे तीसरे रास्ते से गई है। बट मैं आपको बिल्कुल स्ट्रेट रास्ते से लेके जाऊँगा, जिस तरीके से आप, आप भी जा सकते हो आज के टाइम पे, बट आप डायरेक्टली नहीं जा सकते, आपको थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाएगा। अगर जाना हो तो मुझे कॉल कर लेना, मैं आपको वहाँ से गाइड कर दूंगा। तो अभी हम बिल्कुल मेन सोहना रोड पे चल रहे हैं। लेफ्ट एंड राइट में हमारे अभी सारे J M D, Megapolis, Vatika, space, ये सारी चीज़ें क्रॉस कर चुकी हैं। अब हमारे सामने आने वाला है वाटिका चौक, जहाँ पे दोबारा से रेड लाइट होगा तो वहाँ पे फिर दोबारा से हम रुकने वाले हैं। उसके बाद हमें यहाँ से लेना होगा राइट। जैसे अब हम आ गए वाटिका चौक पे, अभी आपको दिखेगा यहाँ पे रुक गई, अभी यहाँ पे हम पॉज हो गए। लेफ्ट साइड पे गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड है, स्ट्रेट चले जाते हैं, सोहना है, और राइट एन एच एट, फिर हम यहाँ से लेंगे राइट को, एन एच एट की साइड अब हमें यहाँ से जाना है। अब left and right hand side पे आप देखोगे बहुत सारे कमर्शियल कॉम्प्लेक्सेस हैं जहाँ पे आने वाले टाइम में अच्छी अच्छी बड़ी कंपनीज आने वाली हैं, वो आप सबको आने वाले टाइम में सारी चीज़ें दिख जाएंगी। और अभी यहाँ पे ऑलरेडी अमेरिकन एक्सप्रेस की बिल्डिंग भी आ रही है, वो भी मैं आपको फुटेज में दिखाऊंगा। राइट साइड पे आप देख रहे हो कितना बड़ा कमर्शियल हब है, मतलब कमर्शियल वो बना हुआ है, रेडी हो चुका है। अभी कंपनीज आई नहीं है बट कुछ कंपनीज ऑलरेडी आ चुकी हैं, आने वाले टाइम में और कंपनीज आएंगे। तो अभी मैं आपको डायरेक्ट इस लोकेशन से दिखाता हूँ।
जहाँ पे आ, मतलब अमेरिकन एक्सप्रेस है और जहाँ से हमें लेफ़्ट टर्न लेना है। तो ये जो पॉइंट है, अब ये जो पॉइंट है ये वो पॉइंट है जहाँ से टोल को बाईपास करने के लिए कुछ टाइम पहले रास्ता बनाया गया था। ये वो पॉइंट है, बहुत लोगों को आई थिंक आप लोगों को पता होगा, कुछ लोग ही होंगे माइनर जो होंगे, जो जिनका बराबर आना नहीं है या दो तीन महीने में भी जो नहीं आते उनको नहीं आ रही है। सामने वाली बिल्डिंग अमेरिकन एक्सप्रेस है अपनी, इसके सामने से ही रास्ता जा रहा है। ये जो लेफ्ट में रास्ता जा रहा है ये टोल को बाईपास करने के लिए रास्ता बना था। और ये एस पी आर रोड की आपको ट्रैफिक दिख रही है कितनी, ये अमेरिकन एक्सप्रेस है, इसके पीछे आपको दिख रहा होगा D L F corporate green है, ये जो पीछे दिख रहा है डी एल एफ का कॉर्पोरेट ग्रीन है। ये डी एल एफ से ही लैंड लिया था अमेरिकन एक्सप्रेस ने दो साल पहले, तो वो न्यूज़ में भी आप लोगों ने देखा होगा। स्ट्रेट अपना एन एच एट चला जाता है, बट हम अब यहाँ से जाएंगे लेफ्ट, क्योंकि जो हमारा नया प्रोजेक्ट 79 में आ रहा है या सिग्नेचर का जो 79 में प्रोजेक्ट है, मेन कनेक्टिव इन दोनों के लिए इसी रोड से रहने वाली है। तो ये जो लेफ्ट वाला रास्ता ये अभी तक अनएक्सप्लोर्ड है, मतलब बहुत लोग इस पे वीडियो नहीं बनाए, कुछ एक पॉइंट तक जाके फिर वो गांव के अंदर ये लेफ्ट एंड राइट या एन एच एट कुछ दूसरा ले लेते हैं, बट स्ट्रेट किसी ने नहीं दिखाया। मैं आपको आज इसमें स्ट्रेट दिखाऊंगा। अगर हम सीधा चलते चले गए कच्चे रास्ते पे, अभी तो एक पॉइंट तक जाके रास्ता बना हुआ है, जैसे अगर कोई ट्रैवल किया है किसी ने इस रास्ते पे तो एक पॉइंट तक जाके रास्ता ऑटोमेटिक राइट घूम जाता है। तो हमें राइट नहीं लेना है, हमें जाना है बिल्कुल स्ट्रेट। जो आने वाले टाइम में रास्ता बनेगा वो बिल्कुल स्ट्रेट बनेगा। अब आप यहाँ पे देखोगे रास्ता स्ट्रेट बनेगा। तो अभी हम इस रास्ते से आए, ये जो सामने आपको दिख रही है, ये जो गाड़ियाँ आ रही है, ये आ रही है अमेरिकन एक्सप्रेस की साइड, मतलब अमेरिकन एक्सप्रेस की साइड से, S P R road basically S P R road की साइड से आ रही है। और ये रास्ता ऑटोमेटिक राइट घूम रहा है एन एच एट की साइड, जो हयात का होटल है उसके सामने जाके ये मिलता है एम आर पाम हिल्स, उसके साइड से जाता है। आई थिंक आप लोगों ने देखा होगा एन एच एट पे तो हर किसी ने आई थिंक हयात देखा होगा। तो ये रास्ता ऑटोमेटिक राइट हो जाता है और हयात के पास चला जाता है। अभी मैं आपको सामने वाले रास्ते से ले जाके दिखाऊंगा और आई थिंक आप लोग को भी मज़ा आता है मेरी ऐसी वीडियोस देखने में जो अनएक्सप्लोर्ड होती हैं, मतलब उस एरिया की वीडियोस देखने में जो नॉर्मली आपको यूट्यूब पे हर चैनल पे नहीं मिलती। तो इस वीडियो को आप कंटिन्यू करो देखना, और चैनल पे नहीं हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपने थॉट्स बता सकते हैं। अभी वीडियो हमारी चल रही है, अभी मैं आपको बिल्कुल साइड पे लेके पहुंचाऊंगा, मतलब बिल्कुल रास्ता देख रहे हो, मैपिंग हो चुकी है, सारी चीज़ें हो रखी है, लाल मिट्टी बिछा रखी है, जल्दी ही रोड यहाँ पे बन जाएगा। और ये देखो इस तरीके से आके अब यहाँ पे हमें पहाड़ के ऊपर से जाना है। और अभी आपको देखेगा यहाँ मेरे राइट हैंड साइड पे ट्रक, इस ट्रक से अब हमें आगे निकलना है। ट्रक से आगे निकल गए हम। अब यहाँ पे एक गांव का पैच, गांव का पैच क्या आता है, गांव की रोड आती है, इसे भी क्रॉस करके हमें जाना है। ये हाँ, यहाँ से हम अब क्रॉस करके अब हम आगे चलेंगे।
अभी मैं इस रास्ते से होके आया हूँ जो आपको यहाँ सामने से दिख रहा है। ये ट्रक भी आपको अगर दिखा होगा मेरी वीडियो में तो ये ट्रक भी मेरे साथ साथ ही आया है। अभी ये रास्ता जो है बीच में यहाँ पे अभी ब्लॉक है थोड़ा सा, ये वाला जो पैच है यहाँ पे, बट ये भी क्लियर हो जाए क्योंकि गवर्नमेंट रोड है। इस रोड में आपको ही पता है कुछ नहीं होने वाला, कोई स्टे नहीं लग, मतलब थोड़े टाइम के लिए स्टे होता है बट ये क्लियर हो जाएगा। और ये जो आपको खंबे दिख रहे हैं ये इतनी चौड़ी रोड होने वाली है लेफ्ट से, और राइट से आपको यहाँ तक होने वाली है, इस पॉइंट तक, इधर जो पेड़ लगा हुआ दिख रहा है। बीच में अभी यहाँ पे पानी भरा हुआ है, इसलिए ज़्यादा गाड़ियाँ, मतलब नॉर्मल सेडान या कोई छोटी गाड़ी नहीं ट्रैवल कर सकती। अगर कोई एसयूवी है, स्कॉर्पियो, फॉर्चूनर वगैरह, बोलेरो भी चली जाएगी तो वो क्रॉस कर लेगी, बट नॉर्मल गाड़ी क्रॉस नहीं कर सकती। और यहीं पे राइट हैंड साइड पे आपको पता है गुड़गांव का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो है रहेजा रिवान था, वो भी यहीं पे है। और ये इसके फ्लोर्स। तो अभी मैं आपको सेम इसी लोकेशन से साइट पे ले जाके मतलब एक्सप्लेन दिखाता हूँ। ये जो आपको दिख रहा है ये इसी रोड से हमें जाना है साइट पे, और सेम रोड है। अभी आपको आगे ले जाके एक एक चीज़ दिखाता हूँ।
आई थिंक आप लोग अब यहाँ तक रास्ता समझ गए होंगे। अब हमें यहाँ से ही स्ट्रेट जाना है, सीधा जाना है। ये भी मतलब रोड आपको दिख रही होगी कितनी चौड़ी रोड है। ये थोड़े बहुत बीच में मतलब रास्ते ऊपर नीचे किए हुए हैं। ये आने वाले टाइम में पूरी मैपिंग करके बिल्कुल फ्लो बना देंगे। अभी देखो नहीं बन रही है, रीज़न क्या अभी कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा फैमिलीज़ रह नहीं रही हैं, इसलिए अभी ये रोड बन नहीं रही है। बट आने वाले टाइम में चीज़ें सारी बन के रेडी होंगी। थोड़ा टाइम लगेगा चीज़ों को बनने में, बट आपको ये पता है जिस टाइम चीज़ें बन जाती है ना उस टाइम जो वैल्यू आपको आज इस प्रॉपर्टी की मिल रही है वो अभी नहीं होगी। अब यहाँ से हमें लेना है लेफ्ट, ये जो रोड दिख रहा है यहाँ से लेफ्ट, ये आ गया अब आपका प्रॉपर 24 मीटर का रोड जो मैप्सको का माउंट विले है और गोदरेज का आर्या प्रोजेक्ट है, ए आर आई ए मतलब एयर भी कह सकते हो आपका, वैसे आर्या भी कह सकते हो। तो वो प्रोजेक्ट है, उन दोनों के पास आके मिलता है। अभी राइट साइड पे हमारे चल रहा है मैप्सको का माउंट विले प्रोजेक्ट। इसी रोड पे आपका दो कनेक्टिविटी बेसिकली, जो बौद्ध और बौद्ध का जो प्रोजेक्ट है बौद्ध प्योर हैबिटेट का, उसकी दो है, एक साठ मीटर की रोड है, एक आपकी पीछे चौबीस मीटर की रोड है। तो एक कनेक्टिविटी इस साइड से भी होगी, पीछे की साइड से जिधर से भी हम जा रहे हैं, एक होगी आपकी मेन रोड से। मेन रोड की कनेक्टिविटी किसी और दिन आपको मैं समझाऊंगा। लेफ्ट साइड पे ये अपना गोदरेज है और राइट साइड पे गोदरेज वन ओ वन है। तो मेन रोड की कनेक्टिविटी किसी और वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगा। प्रॉपर्टी थोड़े टाइम में लॉन्च होगी, अभी लॉन्च नहीं हो रही, थोड़ा टाइम है, बट ये है आपका राइट में लोकेशन। अब मैं आपको अगर किसी ने पहले वाला मेरा वीडियो नहीं देखा तो अब मैं वो यहाँ से लगाऊंगा तो थोड़ा एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा आपको। लोकेशन की वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें।
आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को एक नया अफोर्डेबल प्रोजेक्ट जो लॉन्च होने वाला है सेक्टर 79 के अंदर, ये जो आपको लैंड दिख रहा है यहाँ पे, ये वाला जो लैंड पैच है ये यहाँ पे, ये अभी लॉन्च होने वाला है कुछ टाइम में, आप कह सकते हो विद इन ten to fifteen days ये लॉन्च हो जाएगा। लोकेशन काफ़ी अच्छी है, मतलब इसके अंदर आपको two B H K three B H K option मिलता है। सेक्टर 79 आता है, ऑलरेडी डेवलप्ड लोकेशन पे है। रात को भी अगर आप यहाँ पे आते हो तो आप देखो यहाँ पे स्ट्रीट लाइट्स वगैरह ऑलरेडी लगी हुई हैं और आसपास ऑलरेडी आपको तो फैमिलीज भी रह रही हैं। जैसे सबसे पहले बात करूँ तो आपको यहाँ पे साथ में दिख रहा होगा गोदरेज, ये गोदरेज का प्रोजेक्ट है, बिल्कुल वॉल टू वॉल है। ये वॉल के उस साइड गोदरेज है, वॉल के इस साइड अपना नया प्रोजेक्ट आने वाला है। और फिर इसके पीछे की साइड सेम है, गोदरेज के दो ब्लॉक बने हुए, एक पीछे एक ये, बीच से ये चौबीस मीटर का रोड जाता है। और जो वो सामने की साइड आपको प्रॉपर्टी दिख रही है ये वाली, ये ये मैप्सको का माउंट विले प्रोजेक्ट है, काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है, लग्जरी के अंदर आते हैं वो भी, तो गोदरेज तो लग्जरी के अंदर है ही है, वो भी लग्जरी के अंदर प्रोजेक्ट आते हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से उन्होंने उसको भी डेवलप किया हुआ है। अब मैं बात कर लेता हूँ, जैसे ये बता दिया मैंने माउंट विले, गोदरेज, गोदरेज, अब पीछे दिखाता हूँ मैं आपको, ये है सुपरटेक।
पीछे जो आपको ये दिख रहा है, इसमें भी अगर आपको मैं जूम इन करके दिखाऊँ, फैमिलीज़ रह रही हैं। तो आसपास की लोकेलिटी में यहाँ पे ये ऐसा नहीं है कि देखो यहाँ पे कोई फैमिलीज़ नहीं रही, यहाँ पे अच्छी खासी फैमिलीज़ यहाँ पे ऑलरेडी रह रही हैं। और आने वाले टाइम में इसकी कनेक्टिविटी अगर एक बार एस पी आर रोड से डायरेक्ट हो गई तो आपको पता है कितनी मतलब आप शानदार लोकेशन हो जाएगी। मतलब एन एच एट की तरफ देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका job let suppose S P R road पे है, आपको एन एच एट की साइड जाने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। आप डायरेक्टली सीधी रोड पकड़ के यहाँ पे आओगे। ये जो सामने आपको दिख रहा है, यहाँ पे एक टी पॉइंट बनेगा यहाँ पे इस रोड पे। वो जब विजिट करने आओगे मैं आप लोग को उस टाइम पे दिखा दूंगा। यहाँ पे एक टी पॉइंट बनेगा जहाँ से किया सेल्टोस आ रही है, वहाँ पे एक टी पॉइंट बनेगा, वहीं से आप स्ट्रेट आ जाओगे, मतलब एस पी आर रोड से सीधा आओगे, इसी रोड पे आके मिलोगे। वहाँ से फिर 24 मीटर का रोड लेके अंदर यहाँ तक आपको आना है। पीछे की साइड जैसे मैंने आप लोगों को बता दिया ये सुपर टेक है। फिर इस साइड जो ये आपको दिख रहा है ये बेस्ट टेक का अल्टूरा प्रोजेक्ट है। और पीछे की साइड आप लोग को दिखा दो सुपर टेक का बसेरा है, अफोर्डेबल ही है बट ऑलरेडी फ्लॉप्ड है क्योंकि प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट डिले चल रहा है बहुत ज़्यादा। फिर एक सिग्नेचर ग्लोबल का भी अफोर्डेबल है यहाँ पे गोल्फ ग्रीन के नाम से, बट वो भी अंदर की साइड है, वो काफ़ी अंदर की साइड है। बट इस प्रोजेक्ट की क्या आपको स्पेशलिटी मिल जाती है कि ये प्रोजेक्ट मेन रोड जो है, मेन जो साठ, साठ मीटर का रोड है, मेन साठ मीटर का रोड जो आ गया, वहाँ से 24 मीटर का रोड जो ऑलरेडी आज के टाइम पे ही बना हुआ है उस रोड पे आ जाता है। आपकी दो एंट्री होने वाली, एक तो इस वाली रोड से एंट्री होगी और सेकेंडरी एंट्री होगी जो मेन 60 मीटर रोड है जो उस साइड से एंट्री होगी। उसकी वीडियो भी आई थिंक आप लोगों ने देख ली होगी, नहीं तो इस क्लिप के बाद आप देखोगे। तो ये एक छोटा सा अपडेट था कि नया अफोर्डेबल लॉन्च होने वाला है और जिनको भी अप्लाई करना है स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, आप उस नंबर पे कॉल करके अप्लाई कर सकते हो। और जो भी आपकी क्वेरीज हों, इसके अंदर लॉन्च होने वाले हैं। वैसे 5 एकड़ में 6 टावर हैं और 6 टावर हैं और इसके अंदर अराउंड अराउंड बताऊँ तो 750 से 800 के करीब टोटल फ्लैट रहने वाले हैं इसके अंदर। बुकिंग जल्दी ओपन होने वाली है तो ज़्यादा देर ना करें। स्क्रीन पे नंबर है, आप कॉल करके कंसल्ट कर सकते हो। जो भी आपकी क्वेरीज है, 2 एंड 3 BHK रहने वाले हैं विद पार्किंग। सबसे बड़ी बात विद पार्किंग रहने वाली है, तो जो भी आपकी क्वेरीज है आप वो मुझे कॉल करके कंसल्ट कर सकते हो। तो ये एक छोटा सा अपडेट वीडियो था कि नया अफोर्डेबल सेक्टर 79 के अंदर लॉन्च होने वाला है। अगर आप लोगों ने अभी तक कोई अफोर्डेबल बुक नहीं किया या आप प्रायोरिटी 4 में आते हो तो आप इसके अंदर कॉल करके बुक कर सकते हो। प्रायोरिटी 4 वाले भी इसके अंदर बुक कर सकते हैं क्योंकि चांसेस यहाँ पे हैं प्रायोरिटी 4 वालों के। 100% तो देखो नहीं है यहाँ पे क्योंकि लोकेशन ये थोड़ी सी बेटर है, तो 100% मैं नहीं कहूँगा, बट आप कह सकते हो 70-30 है, 70% चांसेस है प्रायोरिटी 4 का भी यहाँ पे निकलने का। तो चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आप अपने थॉट्स बता सकते हैं। अब आपको मिलता हूँ इस वीडियो के साथ, मतलब इसी प्रोजेक्ट के अगले वीडियो के साथ जो मैं कंप्लीट ब्रीफ में बताऊंगा। Thank you for watching this video till here.